आज दोपहर में ही मेरी एक दोस्त का फ़ोन आया था। हालचाल जानने और कुछ मिनट गपशप लड़ाने के बाद उसने खाने की बात निकाली, सब्जियों की बात निकाली। कहने लगी कि बहुत मुश्किल है सोचना कि बनाएं क्या, बन तो फटाफट जाता है, पर अब जब तक ये डिसाइड हो कि क्या बनाएं, बहुत परेशानी होती है। तुम क्या बना रही हो? तो मैंने उसे कहा, दोपहर का तो समय हो चुका, खाना सब खा चुके हैं, मैं रात के लिए मशरूम की सब्ज़ी बना रही हूँ, क्योंकि हमारे घर में मशरूम की सब्ज़ी के साथ चावल ज़्यादा पसंद किए जाते हैं, तो मैं आज मशरूम की सब्ज़ी और चावल बनाऊँगी। तो कहने लगी, मशरूम की सब्ज़ी वो तो मेरे घर में भी सबको बहुत पसंद है, पर मुझे बनानी आती ही नहीं है, मम्मी जी ही बनाती हैं हमेशा। अगर तुम्हारे पास कोई ऐसा आसान तरीका हो जिससे मशरूम बहुत ज़्यादा अच्छी बने और फटाफट ही बन जाए, तो तुम वीडियो भी अपलोड करना ना। तो मैंने उससे कहा, बेशक वो तो मैं करूँगी ही, मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों के लिए मशरूम की सब्ज़ी मैं बनाऊँ, इतनी शाही, इतनी बढ़िया रेसिपी, और शेयर नहीं करूँ, ऐसा कैसे हो सकता है, वो तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो कहने लगी, बस ठीक है, तो फिर तो मैं भी आज वैसी ही मशरूम की सब्ज़ी बनाऊँगी जैसी तुम बनाती हो। मैंने कहा ठीक है, देख लेना कैसे बनाती हूँ। बस इस तरह कुछ जब कुछ देर गपशप करके फ़ोन रख दिया। उसके बाद शाम हुई, मैं लग गई तैयारी में मशरूम की सब्ज़ी और चावल बनाने के लिए। ये सब्ज़ी सबको घर में बहुत पसंद है, सभी बहुत चाव से खाते हैं। एक बार आप भी इस तरीके से मशरूम की सब्ज़ी बनाइएगा, घर में आपके सबको बहुत अच्छी लगेगी। सबसे पहले मशरूम पैकेट्स वाली मिलती है मेरे यहाँ पर, आपके यहाँ जैसी भी मिलती हो, आप उसे हल्की हल्की उसमें मिट्टी होगी, इसलिए पहले उसे हल्के गुनगुने पानी में अच्छे तरीके से धो दीजिए। उसके बाद उसे काटना कैसे है मैंने आपको अभी यहाँ दिखा दिया था। एक डेढ़ छोटा चम्मच तेल डालकर कुछ खड़े मसाले मैंने डाले, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, थोड़ा सा जीरा, तीन चार काली मिर्ची, दो लौंग ये डालकर मैंने मशरूम और उसके साथ में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, ये दोनों ही मिक्स करके मैंने डाल दिए। नमक और Haldi powder डालकर इसमें थोड़ा सा पानी और डाल के मैंने इसको एक प्रेशर लगवाया। सबसे पहले ये काम आपको ज़रूर करना है। वो प्रेशर खाली होगा तब तक आपको प्याज, लहसुन और अदरक इन तीनों का पेस्ट बनाना है। इसी के साथ टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाना है। इन दोनों ही चीज़ों का पेस्ट बनकर तैयार होगा तब तक प्रेशर निकल चुका। इसके आगे मैंने ये प्रेशर खोल कर देखा, मशरूम हमें सिक्सटी परसेंट तक ही कुक करनी है, इसीलिए मैंने इसको सिर्फ एक सीटी दिलवाई और दो मिनट मैंने इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे रख दिया। अब ये मशरूम जो मैंने बॉईल की थी मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दी।
उसके बाद उसी पैन में मैंने तेल गरम किया और उसमें पीसा हुआ घर का Garam masala डाला। अगर आप तेल में ही इसे हल्का सा गर्म होने के लिए डालेंगे और फिर अगर आपने प्याज का पेस्ट डाला ना तो ये इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो इस तरीके से जो प्याज का पेस्ट हमने बनाया था वो मैंने डाला और उसे हाई फ्लेम पर दो तीन मिनट तक फ्राई किया। फिर फ्लेम को लो कर दिया और जहाँ जहाँ किनारे लग रहे थे वो मैंने सारे छुड़ा दिए। इसी तरीके से हमें प्याज तीन चार मिनट तक बारी बारी से लो फ्लेम पर चलाते चलाते भूनना है। बीच बीच में आप अगर छोड़ेंगे तो हल्का हल्का इसमें तर लग जाएगा, पर आप उसे छुड़ाते रहें। बस इसी तरीके से आपको दो तीन बार भूनते रहना है। देखिए प्याज का कलर कुछ इस तरह का आ जाएगा ना, फिर हम इसमें डालेंगे पानी। पानी अच्छे से मिक्स कर देंगे उस प्याज में और फिर हम इसमें मसाले डाल देंगे। Dhaniya powder दो चम्मच मैंने डाला है छोटे, नमक, Lal mirch powder और Haldi powder. बस इस मसाले को मिक्स करके हम इसे ढक्कन लगाएंगे, दो तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे रखेंगे। मसाले पक जाएंगे, उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे टमाटर का जो हमने प्योरे बनाया था वो। टमाटर प्योरे डालकर इसे अच्छी तरीके से हमने मिक्स करना है। बिल्कुल अच्छे से ये जब मिक्स हो जाएगा, सारा मसाले और सारा प्याज इसमें बिल्कुल मिक्स हो जाएगा, तब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी बिल्कुल आधा ग्लास जितना ही। वो पानी डालकर हमें इसे हाई फ्लेम पर ढक्कन लगाकर पकाना है। ढक्कन लगाकर पकाने से सब्जियों में जो खुशबू होती है वो उन सब्जियों में ही रहती है और दूसरा उनका रंग बहुत ही अच्छा निकल के आता है। कुछ देर ढक्कन लगाकर मैंने हाई फ्लेम पे रखा तो देखिए इसका कलर अच्छा निकला ना। बस इसी तरीके से बीच बीच में पानी डालकर अगर हम ढक्कन लगाते हैं ना हर सब्जी में तो कलर अच्छा आ जाता है। उसके बाद मैंने इसमें वो बाउल ट्रांसफ़र कर दिया मशरूम वाला जो मैंने बॉईल करके रखा था। इसी के साथ थोड़ा पानी भी डाल दिया। अब इसे अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ और जहाँ जहाँ हल्का हल्का सा लग गई थी सब्जी वो मैंने छुड़ा दी है। बढ़िया तरीके से इसे मिक्स कर दिया है। इसमें जो हम पानी है वो देखिए उबलने लग जाएगा थोड़ी देर में। पानी उबलने लगेगा, अब इसे हम ढक्कन नहीं लगाएंगे, इसे हम फ़िलहाल हाई फ्लेम पर ही भूनते रहेंगे। जब पानी थोड़ा कम होगा तब हम फ्लेम को लो कर देंगे बिल्कुल। अब पानी कम हो गया है, फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है मैंने। बिल्कुल लो रखकर इस फ्लेम पे हमें लो फ्लेम पे इसे भूनते रहना है, अच्छे से भूनना है और जो भी किनारे लग जाएंगे वो हमें छुड़ाते रहना है। जब पानी बिल्कुल कम हो तब आप प्लीज़ हाथ चलाना ना रोकें, नहीं तो सब्जी लग जाएगी।
बस इसी तरीके से इसे हम भूनते रहेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। इसका बहुत ही अच्छा कलर निकल के आ जाएगा। ये सब्ज़ी मैंने थोड़ी सी चखी थी तो मुझे इसमें थोड़ी नमक की कमी लगी और तीखापन भी कम लगा, इसीलिए मैंने नमक और Lal mirch powder थोड़ा थोड़ा डाल दिया और फिर इसमें मैंने पानी डाला। पानी फ़िलहाल मैंने थोड़ा सा डाला कि इसे अच्छे से मैं मिक्स कर दूँ, क्योंकि मैं ये सब्ज़ी चावल से बना रही हूँ, इसीलिए मैं इसमें पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखूँगी, कुछ इस तरीके की। आप इसे सोगरा या चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बिल्कुल लास्ट जब आप टच दें सब्ज़ी को तो इसमें ऊपर से ज़रा सा Garam masala डाल के इसे प्रेशर दिलवाना स्टार्ट कीजिए। दो प्रेशर और पाँच मिनट लो फ्लेम पे रखना है। प्रेशर खुल चुका है। देखिए सब्जी का कलर और इसकी जो खुशबू आ रही है, मैं आपको बयान नहीं कर सकती, इतना स्वादिष्ट लग रहा है ना, मतलब भूख ही लग गई इस सब्जी को देखकर। तो धनिया पत्ती इसमें ऊपर से मैंने डाल दी है, अब इसे परोस देती हूँ। देखिए मेरी इस Chhoti Rasoi की ये रेसिपी आपको कैसी लगी
प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना।